देश की सबसे बड़ी शिक्षक भर्ती परीक्षा का आज दूसरा दिन। आज सभी जो अभ्यर्थी हैं शिक्षक बनने वाले, उनके लिए कठिन वक्त है। कल जिस तरीके से bpsc के पेपर ने शिक्षकों को उलझा के रखा, पेपर के अंदर जो सवाल आए थे वो शिक्षकों के तमाम प्रयास के बावजूद भी दूर तक दिखाई दे रहे थे। यही वजह है कि कल के पेपर के बाद शिक्षक अभ्यर्थी काफ़ी निराश दिख रहे हैं। हालांकि आज सुबह सात बजे से ही परीक्षा केंद्र पर सभी अभ्यर्थी पहुंचने शुरू हो गए हैं। दूर दराज से आने वाले अभ्यर्थियों के लिए रेलवे ने विशेष परिचालन की व्यवस्था की है। नौ ट्रेन चलाई जा रही है। आज इसके अलावा राज्य भर के जो परीक्षा केंद्र हैं वहां अभी भी परीक्षार्थियों को रुकने में दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। होटलों में कमरे नहीं मिल रहे हैं और यही वजह है कि आज का जो पेपर है, कहा जा रहा है कि निर्णायक पेपर है, हिंदी और अंग्रेजी का पेपर है। जिस तरीके से पहले जो पहले दिन का पेपर था, जहां पहली से पांचवी तक के बच्चों को पढ़ाने वाले जो शिक्षकों की भर्ती होनी थी, उसमें जिस तरीके के सवाल आए थे, शिक्षक अभ्यर्थी bpsc के द्वारा लाए गए प्रश्न पत्र में जो सेट किए गए थे प्रश्न, उन प्रश्नों में पूरी तरीके से उलझ गया। अब शिक्षक अभ्यर्थी निराश हैं और बोर्ड के ऊपर दोषारोपण कर रहे हैं। हालांकि उनकी बातें वाजिब भी है। उनका कहना है कि हमको पढ़ाना पांचवी तक के बच्चों को था, लेकिन सवाल जिस तरीके से पूछा गया था ऐसे लग रहा था कि डीएमएसपी बनना है। आज पेपर देने जा रहे अभ्यर्थियों से जब हमने बातचीत की तो उनका जो जवाब आया वो थोड़ा संतोषजनक था कि कल का पेपर गुजर गया, अब आज देखते हैं, कल तो निर्णायक पेपर होना है। यानी 26 अगस्त को जिन पेपर जो अभ्यर्थी पेपर देने वाले हैं वो सीनियर क्लास के बच्चों को पढ़ाने वाले शिक्षक होंगे और वो उनके लिए जो क्वेश्चन किस तरीके का पैटर्न bpsc का है वो भी देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल पहली से पाँचवीं तक का पैटर्न देखने के बाद उन शिक्षक अभ्यर्थियों के भी हाथ पांव फूल गए हैं, वो भी फिर से किताब के पन्ने पलटने लगे हैं। हालांकि शिक्षक अभ्यर्थियों का यह आरोप रहा है कि उन्हें बेहद कम वक्त मिला है पूरी तैयारी करने का। एक तो बीएड किए हुए शिक्षक अभ्यर्थियों को झटका कोर्ट के फैसले से लगा, दूसरे तरफ bpsc ने जो क्वेश्चन पेपर सेट किया इससे उनको परीक्षा केंद्र में पसीना छुड़ा दिया।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.